हेलो फ्रेंड्स, मैं सविता GREENGARDENGUJARAT से। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी ऐसे कुछ flowering plants जो april month में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर जो है वो है लिली। लिली में जो है मैं पहली आपको बता देती हूँ कि लिली में जो है मैं वाटर लिली भी ऐड कर रही हूँ। वाटर लिली भी जो है एक लिली की ही वैरायटी है। तो लिली में जो है आप rain lily, amaryllis lily, Asiatic lily, football lily और बहुत सारी लिली की वैरायटी होती हैं, वो सभी आ जाती हैं। तो इस टाइम पर अगर आप इनको, इनके ट्यूब्स होते हैं, बल्ब्स होते हैं, इनको अगर आप लाते हैं या परचेज़ करते हैं नर्सरी से या ऑनलाइन वेबसाइट से, तो जो है अप्रैल से मई मंथ में जो है जब आपके यहाँ पर बारिश होने लगेगी, मौसम जो है चेंज होने लगेगा, तो बहुत ही खूबसूरत जो है फ्लावरिंग करने लगेंगे। इस टाइम पे जो है इनको ग्रो करने का बहुत ही बेस्ट टाइम है। तो इनको जो है आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें और जो है एक बल्ब से आप इनके कई सारे प्लांट बना सकते हैं। अगर एक बार आप इनको अपने टेरेस गार्डन में ले आएंगे या आपका जो ग्राउंड फ्लोर गार्डन है आप जहाँ भी लगा देंगे, तो ये जो प्लांट है ये आपके यहाँ पर हमेशा ही बने रहेंगे और समय-समय पर ये अपनी ग्रोथ करते रहेंगे। इनमें बहुत सारी कलर वैरायटी आती हैं, जितनी भी लिली रहती हैं, तो वाइट, येलो, पिंक, रेड, तो बहुत सारे कलर्स होते हैं। आप अपने चॉइस के मुताबिक इनको जो है परचेज़ कर सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत लिली की वैरायटी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। नंबर दो पर जो है लोटस। लोटस जो है कमल। कमल जो है आप जानते हैं, कमल जो है कीचड़ में खिलता है। कमल जो है वैसे पानी में रहता है, लेकिन पानी के नीचे जो है कीचड़ रहता है, उसी में जो ये ग्रोथ करता है। तो कमल को अगर आप अपने टेरेस गार्डन में लगाना चाहते हैं तो एक एक पॉट लें, उसमें मिट्टी लें और कच्चे गोबर की गोबर लें और उसको मिक्स करके और इसका जो है सीड या आप जो भी लेकर आए हैं पौधा उसमें लगा दें और एक टब टब ले लें और टब में जो है पानी भर दें और उसी पानी टब वाले पानी में उस पॉट को आप रख दें, तो धीमे धीमे जो है इसका अंकुरन होता जाएगा और ये प्ला, प्लांट का रूप ले लेगा और इसमें आगे चलकर जो है फ्लावर्स आने लगेंगे कमल्स की। और अगर कमल में फ्लावर नहीं आ रहे हैं, फ्लावरिंग नहीं हो रही है लोटस में, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि इसमें जो है थोड़े से दाने माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के डाल सकते हैं या सीविड जो लिक्विड होता है वो डाल सकते हैं या आप सीविड ग्रेन्यूल्स डाल सकते हैं, तो आपके जो है कमल के प्लांट जो है फ्लावरिंग पर आ जाएंगे। नंबर तीन पर जो है कोचिया। कोचिया वैसे तो कोई flowering plants नहीं है, लेकिन ये एक शो प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत अट्रैक्टिव प्लांट है और लो मेंटेनेंस प्लांट है। इसका कोई भी केयर करने की ज़रूरत नहीं है।
ये एक ऐसा प्लांट है जिसको हमको कोई भी आकार नहीं देना पड़ता है, कोई भी पिंचिंग नहीं करनी पड़ती है, ना ही इसको हमको बूसी बनाने के लिए पिंचिंग करनी है, ना इसको हमको जो है शेप देना है। तो ये अपने आप ही एक गोल राउंड शेप में आ जाता है, गोलाई ले लेता है। वैसे तो कोचिया की ग्रीन वैरायटी ही अधिकतर मिलती है, लेकिन इस टाइम पर जो है रेड वैरायटी भी थोड़ा प्रचलन में चली है। लेकिन अभी जो है हमारे इंडिया में जो है वो बहुत कम जगहों पर देखने मिलती है, जहाँ पर देखने मिलती है वो बहुत ही कॉस्टली मिलते हैं। वैसे नॉर्मली जो है पच्चीस से तीस रुपये में कोचिया के प्लांट मिल जाते हैं। तो इनको भी जो है अपने गार्डन में ऐड कीजिए और एक बार अगर ये प्लांट आप लेकर आएंगे तो एक ही प्लांट में जो है इनका जब प्लांट जो पूरा होने लगता है उसमें इतने सारे सैकड़ों सीड बनते हैं कि आपको जो है नेक्स्ट ईयर जो है प्लांट परचेस करने की ज़रूरत ही नहीं है। मुट्ठी भर के सीड निकलेंगे और इन, इनसे जो है आप बहुत सारे प्लांट जो है जर्मिनेट कर सकते हैं। तो इसको ज़रूर आप अपने गार्डन में जो है april month में ऐड करें। नंबर चार पर है मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड वैसे तो पूरी साल ही ब्लूम करते हैं फ्रेंड्स, लेकिन मैरीगोल्ड के भी जो है बीज जो है अलग-अलग होते हैं, समर्स के बीज अलग होते हैं और विंटर के बीज, बीज अलग होते हैं। तो अभी इस टाइम पर जो आपको मिल रहे होंगे वो समर्स वाले, अगर आप माला वगैरह लाते होंगे तो वो समर्स वाले बीज से उगाए हुए होंगे, तो उनसे जो है आप उनको छिड़क देंगे किसी भी पॉट में या कहीं भी मिट्टी वाले जगह पर, तो उनसे जो जर्मिनेट होंगे वो जो है समर्स वाले मैरीगोल्ड होंगे। या आप चाहें तो नर्सरी से भी परचेज़ कर सकते हैं। april month में जो है ये बहुत ही अच्छे से चलेंगे और मई जून में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेंगे। तो इनको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें और आराम से आपको जो है ये पूरे साल ही घूम घूम कर फ्लावरिंग करेंगे। और मैरीगोल्ड में जो है एक मिनिएचर वैरायटी आती है, छोटी बौनी वैरायटी, डॉप वैरायटी, जिसको जो है आप हैंगिंग में लगाएंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और बहुत ही कम मेंटेनेंस में चल जाते हैं। तो इनको ज़रूर आप अपने गार्डन में ऐड करें। नंबर पाँच पर जो है पोर्चुलाका। पोर्चुलाका जो है वैसे तो इसको जो है टेन ओ क्लॉक भी बोलते हैं, नाइन ओ क्लॉक भी बोलते हैं, ऑफिस टाइम भी बोलते हैं। तो इनको जो है आप अपने गार्डन में ऐड करें april month में। april month में जो है ये बहुत ही खूबसूरती से आपके गार्डन को एकदम फूलों से भर देंगे और ये हैंगिंग में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इनकी कलर वैरायटी बताऊं तो बहुत ही ज़्यादा, जितने कलर होते हैं उतने ही कलर इनमें आते हैं। इनमें जो है एक हाइब्रिड वैरायटी आती है, एक देसी वैरायटी आती है। हाइब्रिड वैरायटी जो होती है वो एक बार तो बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करती है, लेकिन नेक्स्ट जो फ्लावरिंग का टाइम होता है उसमें जो है थोड़ी सी डिम पड़ जाती है। लेकिन देसी वैरायटी जो है उसकी ब्रांचेस लंबी लंबी जाती हैं, लेकिन वो फ्लावरिंग हमेशा करती रहती है। तो आपका, आपको जैसी चॉइस हो आप वैसे इनको परचेज़ कर सकते हैं। आपको ये नर्सरी में इस टाइम पर जो है बहुत ही अच्छे से आसानी से मिल जाएंगे और आप चाहें तो सीड से भी इनको ग्रो कर सकते हैं, आप चाहें तो इनको कटिंग से भी लगा सकते हैं। कटिंग जो है आप अगर एक प्लांट लाएंगे तो उस प्लांट से आप दस प्लांट बना सकते हैं। छोटी-छोटी एक एक सेंटीमीटर की कटिंग लेकर आप इनको किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, बहुत ही आसानी से चलने वाले प्लांट हैं और फिर नेक्स्ट ईयर आपको जो है इनको परचेस नहीं करना पड़ेगा। नंबर छः पर है गोम्फ्रेना। गोम्फ्रेना जो है देखने में बहुत ही हैवी ब्लूमिंग प्लांट है और इसकी फ्लावर जो है एकदम प्लास्टिक का शेप लिए रहते हैं। अगर आप उनको टच कर कर देखेंगे तो उनकी आवाज़ भी ऐसा लगेगा जैसे कि ये प्लास्टिक के फ्लावर हैं, आर्टिफिशियल फ्लावर की तरह। इनकी जो है अगर आप चाहें तो इनकी जो है आप इनकी स्टिक जो है फ्लावर के साथ कट कर कर अगर रूम में रख देंगे किसी भी बुके में तो ये आराम से महीनों तक चलते रहेंगे, इनके कलर में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। तो इनको जो है आप सीड से भी प्रोपेगेट कर सकते हैं और नर्सरी से भी इनको लाकर इंक्लूड कर सकते हैं अपने गार्डन में। ये देखने में बहुत ही खूबसूरत दिखाई देते हैं और बहुत ही एक ही प्लांट में कम से कम पचास फ्लावर खिलते हैं। प्लांट जो है अपने आप ही बुशी हो जाता है, अपना अपने आप ही एकदम घना शेप ले लेता है। तो इसको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें। और इनकी कलर वैरायटी की बात करूँ तो आप इन में जो है पर्पल और वाइट कलर नॉर्मली पाएंगे और अगर आप ऑनलाइन सीड परचेस करते हैं तो उनमें जो है डिफरेंट कलर भी आपको मिल सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट जो है एट नंबर पर रजनीगंधा। रजनीगंधा जो है सबसे अच्छा, सबसे खूबसूरत बल्ब वाला प्लांट है, जो इतनी खूबसूरत उसकी खुशबू रहती है, फ्रेगरेंस रहती है, जिससे कि हर कोई अपने गार्डन में उसको ऐड करना चाहेगा। और ये एक ऐसा प्लांट है जो छोटे-छोटे बल्ब से ग्रो होता है और एक लंबी सी स्टिक में इतने खूबसूरत फ्लावर स्टिक में लेकर आता है कि देखने में ही बहुत खूबसूरत लगते हैं। सिंगल पेटल में भी आते हैं, मल्टीपल पेटल में भी आते हैं और इनके एक बल्ब से आपके गार्डन में सैकड़ों बल्ब हो जाएंगे पॉट में। तो एक बार आप इनको परचेज़ करेंगे तो इनको भी आपको दूसरी बार नहीं ख़रीदना पड़ेगा। इन्हीं के बल्ब को डिवाइड कर आप इनको बहुत सारे प्लांट इनके बना सकते हैं। तो रजनीगंधा जो है आप अपने गार्डन में अप्रैल में ज़रूर ऐड कर सकते हैं। नंबर टेन पर जो है कैना लिली। कैना लिली जो है नॉर्मली हर जगहों पे रोड साइड पे कहाँ जहाँ भी थोड़ा पानी वाला एरिया रहता है वहाँ पर लगे होते हैं और बहुत ही खूबसूरत दिखाई देते हैं। इनको इनमें जो है बहुत सारी कलर वैरायटी आती हैं, वेरीगेटेड लीव्स वाले भी आते हैं और बहुत ही खूबसूरत बल्ब वाले प्लांट रहते हैं ये भी। लेकिन इनमें सीड से भी ये प्रोपोगेट होते हैं। सीड से प्रोपोगेट करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, लेकिन इनको बल्ब से डिवाइड करना बहुत ही इजी होता है। और इन अगर फ्लावरिंग भी नहीं होती है और बाकी के सीज़न में, तब भी इनकी लीव्स जो है हमेशा हरी भरी रहती हैं और अपने गार्डन को जो है एकदम हरा भरा रखे रहती हैं। तो ये कुछ प्लांट ऐसे थे जो april month में आप लगा सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you friends.